नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। दोस्तों, एक अथॉरिटेरियन स्टेट किससे सबसे ज्यादा डरता है? क्या वो बाहर के जो पावर्स हैं, इंटरनेशनल पावर्स हैं, उनसे डरता है, या फिर वो सबसे ज्यादा अपने लोगों से डरता है? जी हां दोस्तों, सबसे ज्यादा डर किसी भी अथॉरिटेरियन स्टेट को होता है जब लोगों का विद्रोह हो जाए। कुछ वैसा ही दोस्तों जो डर xi jinping का है वो अगर आप देखें तो सच होता हुआ दिख रहा है। xi jinping ने वापस से chinese communist party के कोलैप्स का डर उसे रेज किया है और उसके पीछे कुछ नंबर्स दिए जा रहे हैं। दोस्तों वैसे आपको बता देता हूं, ये जो न्यूज है ये इंटरनेशनल मीडिया में सबसे ज्यादा चली है। अगर आप देखें तो ताइवान बेस्ड एक रिपोर्टर है, उन्होंने ये न्यूज सबसे ज्यादा अगर आप देखें सबसे पहले पब्लिश किया, जिसको आधार बना के भारत में भी यही न्यूज अगर आप देखें तो अलग-अलग न्यूज एजेंसीज के द्वारा चलाया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो नंबर देखने मिल रहा है ये बहुत ही अविश्वसनीय सा नंबर है। नंबर्स अगर आप देखें तो वो कह रहे हैं 41.5 करोड़ CPC मेंबर्स ने अपनी सदस्यता त्यागी है। अब यहां पर दोस्तों सवाल ये उठता है, अगर आप थोड़ा रिसर्च करेंगे तो आप देखेंगे नंबर ऑफ CPC मेंबर्स 10 करोड़ भी नहीं है, करीबन 97 मिलियन मेंबर्स हैं। तो 415 मिलियन कैसे यहां पर सदस्यता त्यागी जाई जा सकती है? तो दोस्तों यहां पे कुछ बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा, जो कि ये नंबर सही है, हो सकती हैं सही होंगी, किस तरीके से वो मैं आपको बताऊंगा, यानी ये क्या कहना चाह रहे हैं एग्जैक्टली, जो कहीं ना कहीं हमारे अखबार में रेजोनेट नहीं हो पाया, उससे हम कहीं ना कहीं रहस्य हटाएंगे कि क्या है ये नंबर्स का क्या मतलब है, क्योंकि ये न्यूज अभी आप देखने वाले हैं। तो आइए इसी पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम देखें तो xi jinping का सबसे बड़ा डर क्या है जो सच होता हुआ दिख रहा है, वो है उन्होंने खुद बताया है, है ना, इसमें कुछ पीएचडी करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप देखें तो कलर रिवॉल्यूशन से उन्हें बड़ा डर लगता है। 2022 में एससीओ समिट हुआ था जहां पे उन्होंने ओपनली कहा कि देखिए कलर रिवॉल्यूशन जो हो रहा है इसको रोकना पड़ेगा, चाइना में इसके लिए कोई जगह नहीं है, कोई देश आके हमारे इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर ना करे। 2022 सबको लगा चलो काफी चर्चा हुई, लेकिन 2023 के एससीओ समिट में फिर वही बात कर दी कि एक नया कोल्ड वॉर चल रहा है और कलर रिवॉल्यूशन की बात कर दी। तो दोस्तों कलर रिवॉल्यूशन होता क्या है आपको बता देता हूं। दोस्तों अगर आप देखें कलर रिवॉल्यूशन कुछ इस प्रकार का रिवॉल्यूशन है जिसके अंतर्गत अगर आप देखें तो अलग-अलग देशों में तख्ता पलट किया गया था। नॉन वायलेंट या वायलेंट मिक्स करीब था, चेंज ऑफ पावर हुआ है, आउटसाइड मैनिपुलेशन किया गया, बाहरी फोर्स ने इसमें एक रोल प्ले किया जिस वजह से ये पूरा का पूरा तख्ता पलट हुआ है। और इस तरीके से आप देखें तो इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, ह्यूमैनिटेरियन अलग-अलग तरीकों का एंगल इसमें दिया गया और ये सारे कारण थे जिस वजह से आप देखें तो तख्ता पलट हुआ। इसमें जो ये आप डार्क कलर में देख रहे हैं लीबिया, इजिप्ट, सूडान, इन देशों में तो जो तख्ता पलट हो हुआ वो सक्सेसफुली हो गया, बाकी देशों में प्रयास किया गया था। यूक्रेन भी अगर आप देखें तो वहां भी जो तख्ता पलट हुआ था इसी कलर रिवॉल्यूशन के अंतर्गत हुआ था। तो इन इलाकों में ये जो कलर रिवॉल्यूशन हुआ है ये इसी की बात कर रहे हैं कि आउटसाइड पावर के द्वारा उसके इंटरफेरेंस से कुछ इस प्रकार का कलर रिवॉल्यूशन चाइना में भी हो सकता है, यही इनको डर लगता है। दोस्तों 2022 में xi jinping ने Communist Party of China के यंग कैडर को एड्रेस किया था, उसमें भी सेम कंसर्न रेज किया था कि Chinese communist party का पोटेंशियल कोलैप्स हो रहा है, उससे हमें बचना होगा। तो अब दोस्तों हम देखें तो Chinese communist party की सबसे बड़ी चुनौती क्या है, सबसे बड़ा डर क्या है, वो अगर आप देखें तो उनको डर लगता है कहीं वो सोवियत यूनियन वाला हाल उनका भी ना हो जाए, कहीं Communist Party of China की पकड़ चाइना से हट गई और उस प्रकार से चाइना भी उसका भी डिसोल्यूशन सोवियत यूनियन जैसा अलग-अलग देशों में ना बन जाए। तो दोस्तों अगर आप देखें तो कई लोग यहां पर पार्टी छोड़ते हुए दिख रहे हैं। CCP इस बात से बहुत ज्यादा चिंतित है, क्योंकि अगर आप देखें तो चाइना की सबसे बड़ी डर क्या है इस वक्त दोस्तों, अगर आप देखें तो चाइना इंटरनली भी कमजोर हो चुका है। चाइना में दोस्तों डिफ्लेशन चल रहा है, इन्फ्लेशन मैनेज हो जाता है, डिफ्लेशन मैनेज करना बड़ा कठिन होता है। जापान करीबन करीब दो दशक तक डिफ्लेशन, उससे भी अधिक टाइम तक डिफ्लेशन में फंसा रहा, और जापान जो कि एक इकोनॉमिक मिरेकल था, कहा जा रहा था दुनिया का नंबर वन इकोनॉमी बनेगा, वो स्टैग्नेट कर जाता है। कुछ उसी ओर चाइना भी बढ़ गया है, कारण भी कुछ वैसे ही हैं। चाइना की पॉपुलेशन दोस्तों एजिंग आपको देखने मिल रही है, 2034 तक ये आप देख सकते हैं। अधिकतम पॉपुलेशन अगर आप देखें तो 45 प्लस होती हुई दिख रही है, आने वाले दिनों में ये और भी ज्यादा बढ़ेगी। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो चाइना में कहीं ना कहीं दोस्तों एक प्रकार की पॉपुलेशन एजिंग हो रही है, वर्किंग पॉपुलेशन कम हो रही है। दूसरे तरफ आप देखें तो वहां पे इकोनॉमिक क्राइसिस आ रहा है, और जब वो इंटरनली कमजोर हो रहा है इस टाइम पे अगर आप देखें तो एक्सटर्नल चुनौतियां उसकी बढ़ रही हैं, वो इंक्रीजिंगली कंफ्लिक्ट करना चाह रहा है, फिर वो ताइवान पर हो या वेस्टर्न कंट्रीज के साथ हो। तो इस प्रकार से दोस्तों चाइना एक प्रकार के ट्रैप में फंसा हुआ है, इंटरनेशनल कम्युनिटी से भी एक कंपटीशन उसकी बढ़ी हुई है। नतीजन ये हो रहा है दोस्तों, चाइना आज चैलेंज फेस कर रहा है इकोनॉमिक और सोशल दोनों ही फ्रंट्स पर। नतीजा क्या होगा दोस्तों, नतीजा क्या होगा उसी पर चर्चा करते हैं, कैसे लोग अपना डिस्कंटेंट अब दिखा रहे हैं और वो नंबर्स क्या हैं, उसकी क्या सच्चाई है, उस पर भी चर्चा करते हैं। तो दोस्तों इससे पहले आगे बढ़ूं, आप लोगों के लिए जरूरी अनाउंसमेंट है। उड़ान बैच आपके लिए हम लेकर के आए हैं, एक अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, पर दोस्तों 25 जुलाई से प्राइस हाइक है, तो अभी आपको सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में ये मिल रहा है, लेकिन, लेकिन 25 जुलाई के बाद प्राइस हाइक हो जाएगी। तो जल्दी से जाएं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, KC10 कोड का यूज करें और जल्दी से सब्सक्राइब करें। दोस्तों इस कीमत पे आपको क्या-क्या मिलेगा, आपको 900 से अधिक घंटे लाइव क्लास के मिलेंगे, प्रीलिम्स के 40 टेस्ट सीरीज, मेंस के 10 टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड हैं, आंसर राइटिंग सेशंस भी इंक्लूडेड है, कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस कवरेज भी है, वेल प्लान्ड शेड्यूल भी है, मेंस मेंटरशिप है, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है, इसी कीमत पर इंक्लूडेड। तो जल्दी से जाएं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट में लिंक मिलेगा, क्लिक करें, एनरोल करें, KC10 कोड यूज करें, डिस्काउंट पाएं।
एक आपको बता दूं, एक अगस्त से बैच स्टार्ट है, 25 जुलाई से प्राइस हाइक होने वाली है। तो दोस्तों अगर हम न्यूज की बात करें ना, तो न्यूज में क्या आया है, Chinese President Xi Jinping ने खुद कंसर्न रेज किया है कि chinese communist party का पोटेंशियल कोलैप्स हो सकता है। अब नंबर्स पे अगर आप जाएं तो वो कह रहे हैं 415 मिलियन पीपल worldwide, याद रखिएगा, वो अपनी affiliation with CCP, Chinese Communist Party, जिसको officially Communist Party of China कहा जाता है, वो गिव अप कर दिए हैं, रिनाउंस कर दिए हैं, उसका उन्होंने त्याग कर दिया है। पर दोस्तों अगर आप देखें तो ये पूरा का पूरा रेजिग्नेशन भी 1 जुलाई 2023 से ही हुआ है, यानी अभी की बात है। अब सवाल उठता है ये जो रेजिग्नेशन हो रहा है कैसे हो सकता है, क्योंकि अगर आप CCP की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं इसमें, 98 मिलियन मेंबर्स हैं, यानी कि हर 15 में करीबन एक व्यक्ति CCP का सदस्य है। तो बाकी के 14 का क्या होगा, वो तो नहीं है। नहीं दोस्तों, वो क्या होता है, वो एफिलिएटेड होता है, किसी ना किसी तरीके से वो भी CCP से जुड़ा हुआ है, डायरेक्टली नहीं है, इनडायरेक्टली है। आज के टाइम में दोस्तों CCP का सदस्य बनना आसान नहीं है, काफी टीडियस प्रोसेस होता है, कई साल का प्रो, एक प्रोबेशन पीरियड में रखा जाता है। इसके सिवा कुछ मिनिमम बेंचमार्क्स रखे गए हैं कि कॉलेज पास आउट होना चाहिए, इस प्रकार की डिग्री होनी चाहिए, तो इस प्रकार से ही CCP सदस्यता मिलती है। पर बाकी लोग भी एफिलिएटेड होते हैं, वो भी काम करते रहते हैं, तो वो डायरेक्टली मेंबर नहीं है, वो इनडायरेक्टली मेंबर हैं। और उनको मिला के अगर आप देखें तो ये नंबर्स बहुत बड़े हैं। डायरेक्ट नंबर्स करीबन 100 मिलियन और इनडायरेक्ट भी मिला लेंगे तो चाइना की बहुत बड़ी आबादी CCP से कनेक्टेड है। तो इस प्रकार से ये जो नंबर सामने आ रहे हैं, ये जाहिर सी बात है डायरेक्ट नंबर्स की बात नहीं हो रही है, इनडायरेक्ट नंबर्स मिलाएं तो आप यहां पर पहुंच सकते हैं। दूसरी बात क्या है, ये रिनंसिएशन की बात हो रही है अलग-अलग चीजों में, CCP के regiments में, teams में और अन्य ऐसे एसोसिएटेड organizations में। तो दोस्तों होता क्या है ना, CCP में कई मेंबर्स क्या होते हैं, सिर्फ एक सीट ऑक्यूपाई नहीं करते, कई सीट्स ऑक्यूपाई करते हैं। इकोनॉमिक विंग भी देख रहे हैं, वही अपने डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे भी कोई विंग देख रहे हैं, गांव से आ रहे हैं तो गांव का भी विंग देख रहे हैं। वैसे ही अगर आप देखें तो वो कुछ इंटरनेशनल लेवल पे भी अगर सीट होल्ड कर रहे हैं तो वो भी देख रहे हैं, मीडिया तंत्र भी देख रहे हैं। तो एक व्यक्ति के पास कई सीट्स होते हैं, जैसा आपने देखा होगा हमारे यहाँ भी पॉलिटिकल पार्टीज में आते हैं तो लोग होते हैं, स्पोक्स पर्सन भी होते हैं, है ना, नॉर्थ ईस्ट विंग भी देखते हैं, किसी राज्य के प्रभारी भी होते हैं। तो उस प्रकार से कुल मिला के जो टोटल रेजिग्नेशन हुई है वो 415 मिलियन लोगों की हुई है, जिसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट सारे मेंबर्स जुड़े हुए हैं। तो इसलिए दोस्तों ये बहुत बड़ा नंबर है और इसी से कहीं ना कहीं चाइना अगर आप देखें तो ये नंबर्स आज इतने बड़े इसीलिए हैं क्योंकि चाइना ने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है। दोस्तों ये आपने तस्वीर देखी होगी, xi jinping के खिलाफ प्रोटेस्ट हुआ था। दोस्तों कुछ इस प्रकार से चाइना में आज पावर डायनामिक्स बदल गए हैं, क्योंकि चाइना अगर आप देखें तो टोटली अथॉरिटेरियन स्टेट बनता जा रहा है, जहां पे अगर आप देखें तो चाइनीज ऑलिगार्क्स पे क्रैकडाउन किया गया है।
आपको याद होगा जैक मा के साथ क्या हुआ, किस प्रकार से उस पर क्रैकडाउन हुआ, दीदी ग्रुप पे क्या हुआ, किस प्रकार से उस पर क्रैकडाउन हुआ, चाइना की जो गेमिंग कंपनीज थी उन पे कैसे क्रैकडाउन हुआ, टेक्नोलॉजी कंपनीज पे कैसे क्रैकडाउन हुआ। साफ साफ कह दिया चाइना ने कि भैया हमको नहीं चाहिए इकोनॉमिक ग्रोथ, हमको चाहिए डिसिप्लिन। तुम अगर CPC के सगे नहीं हो तो तुमको ग्रो करने की कोई जरूरत नहीं है। कुछ इस प्रकार से बातें रखी गई, चाइनीज ऑलिगार्क्स पे क्रैकडाउन हुआ। जाहिर सी बात है दोस्तों, ये इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, ये इन्फ्लुएंशियल लोगों पे अगर गाज गिरती है तो जमीन हिलती है। तो कुछ वैसा ही जमीन हिलती हुई देखी जब xi jinping के खिलाफ प्रोटेस्ट हुए। बाकी लोगों के पास भी अगर आप देखें तो लिबर्टी नहीं है, फ्रीडम नहीं है, किस प्रकार का जीरो कोविड पॉलिसी हुआ, लोगों में कितना आक्रोश था, सेंसरशिप है ऑनलाइन क्रिटिसिज्म का, और वहीं xi jinping पावर कंसोलिडेट करते जा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है बाकी लोगों को डिस्प्लेस भी तो कर रहे हैं, तो वो भी किसी ना किसी प्रकार से अपने वर्कर्स के द्वारा प्रोटेस्ट तो दिखवाएंगे। और इसका नतीजा क्या हुआ, इस प्रकार के प्रोटेस्ट चाइना के सड़कों पर दिखे हमको xi jinping के खिलाफ। यानी कि दोस्तों लोगों में एक अंडर करंट है डिसकंटेंटमेंट का, और वो अब दिखना शुरू हो रहा है। तो दोस्तों इसके बाद अब दिख कैसे रहा है, तो मिलियंस ऑफ इंडिविजुअल्स क्या कर रहे हैं, पार्टी छोड़ना शुरू कर रहे हैं, और एक तरीके से उनका ये एक रिबटल है, आप हमारे freedom of speech, expression, liberty, इन सब पे क्रैकडाउन करोगे तो हम छोड़ रहे हैं पार्टी। और प्रेसिडेंट शी ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे हैं, पब्लिकली एक्नॉलेज किया है उन्होंने कि पार्टी की सबसे बड़ी समस्या अगर लोग छोड़ दें तो उससे बड़ी समस्या कुछ नहीं है। पार्टी की पोटेंशियल डिमाइस यानी अंत हो सकता है अगर लोग इस प्रकार से छोड़ना शुरू कर दें। और वही अब लोगों को अर्ज कर रहे हैं कि पार्टी से लॉयल बने रहें, आइडियोलॉजिकल अलाइनमेंट रखना बहुत जरूरी है, जो वैल्यूज हैं CPC के उसके लिए स्टैंड कीजिए। तो दोस्तों ये इस प्रकार से चाइना एक टाइम बॉम्ब पे तो बैठा हुआ है, लेकिन लग रहा है दोस्तों कहीं ना कहीं चाइना की पॉपुलेशन भी एजिंग हो रही है, तो प्रोटेस्ट वाली जो पॉपुलेशन होती है वो पास हो चुकी है। तो अब जो पॉपुलेशन है वहां पे एक यूथ बल्ज नहीं है, तो यहाँ पे इसी प्रकार का तख्ता पलट हो सकता है जिसमें CPC के ही विद इन फैक्शन xi jinping को हटाएंगे, कोई और CPC के सदस्य आके बैठ जाएंगे, और फिर हो सकता है वो धीरे-धीरे कहीं ना कहीं ढील देना शुरू करेंगे। जैसे साउथ कोरिया, सिंगापुर, ये सभी के सभी अगर आप देखें तो एक टाइम में अथॉरिटेरियन स्टेट्स थे, लेकिन ये सब समझ गए, जैसे जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ उनको समझ आया पॉपुलेशन क्या है, पढ़ी लिखी है, अब ये पॉपुलेशन को चाहिए फ्रीडम, ये पॉपुलेशन जो अब पढ़ लिख ली है, जो कि अब इनको वो डर नहीं है कि खाना कैसे आएगा, खाना हमारे जनरेशन में बच्चों को खाना कैसे मिलेगा, वो डर अब खत्म हो चुका है। तो इनको अब हायर परस्यूट्स इन लाइफ उसके तरफ ये आगे बढ़ेंगे। तो जरूरी है दोस्तों कुछ इस प्रकार का मूव भी वहां पर अब होता हुआ कुछ टाइम बाद में भी देखने मिले, जब तक xi jinping कमजोर होने शुरू हो जाएंगे।
तो दोस्तों वापस याद दिलाऊंगा, Udaan GS and optional combo हम आपके लिए लेकर के आए हैं, अलग अलग ऑप्शनल्स हम लाए हैं। पीएसआईआर है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, एंथ्रो है, ये सारे के सारे अगर आप देखें तो ऑप्शनल्स आपके लिए हम कवर करा रहे हैं। 25 जुलाई से प्राइस हाइक है, तो उसके पहले जाएं, जाके Subscription ले लें। इसके सिवा आप देख सकते हैं दोस्तों इस ऑप्शनल कार्निवाल में आपको जो यहाँ पे देखने मिल रहा है दोस्तों, आप चाहें तो सेपरेटली भी ले सकते हैं, लेकिन इन सारे ऑप्शनल batches की भी कीमत 25 जुलाई से बढ़ जाएगी। और साथ ही साथ दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे ही स्टूडेंट्स ने हमारा नाम रोशन किया, आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। इस लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। हमारी फैकल्टी है जो आपको पढ़ाने वाली है, पर्सपेक्टिव सीरीज है, और हमें हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर फॉलो।